नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Redmi Note 9 Pro है आपके पास, Note 10 है या कोई और मॉडल है, तो यहाँ पे सारे Redmi की बात करने वाली हूँ कि आप data limit kaise set कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे जो सिक्योरिटी वाला ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे स्क्रॉल करना है। आपको यहाँ पे डेटा यूसेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सेट डेटा यूसेज लिमिट, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे सेट data limit आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मंथली data limit आप यहाँ पे सेट कर लेंगे कि आपको मंथली में मिलता कितना है। तो मैं यहाँ पे पाँच जी बी कर लूँगी। यहाँ से आप जी बी और एम बी चेंज कर सकते हैं और ओके कर देंगे। और यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर वार्निंग शो करनी है तो इस पर क्लिक कर लेंगे और वार्निंग के साथ टर्न ऑफ डेटा होना चाहिए तो इस पर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे लेव कितना परसेंट आपका मतलब वार्निंग आना चाहिए, कितने परसेंट पे, तो यहाँ पे मैंने इतना कर लिया है। यहाँ पे आपको लिमिट देखने को मिल जाएगा कि कितना जीबी पे आपको लिमिट चाहिए, वार्निंग चाहिए, सॉरी। तो मैंने नाइन्टी परसेंट कर लिया है। इससे कम करना चाहते हैं तो इससे कम कर सकते हैं। एट्टी परसेंट पे चार जी बी पे आपको वार्निंग आ जाएगा कि हाँ अब आप अपना यूसेज बंद कर सकते हैं। ओके कर देंगे ताकि आप बाद के लिए बचा सकें। और यहाँ पे लेवल तो मैंने बता दिया है। अब यहाँ पे डेट आ जाती है, तो ये हर महीने कितने तारीख को दोबारा से रीसेट हो जाना चाहिए, मतलब रीस्टार्ट हो जाना चाहिए। तो मैंने एक तारीख सेट कर दिया है। आप यहाँ पे डेट चेंज कर सकते हैं अपने रिचार्ज के दिन के अकॉर्डिंग। ओके कर देंगे। और यहाँ पे आपका डेटा प्लान ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाना चाहिए, तो इसके लिए ये ऑन रखेंगे। तो इस टाइप से आप यहाँ पे data limit की सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।